हालो दोस्त आपको भी है समस्या आपकी छुटी कहीं खो जाती है अपने ओपनलाइन पास के लिए अपलाई किया है नहीं मिलता है मिच्वल ट्रांसफर में डिले हो रहा है कोई नहीं रेलवे में सुनता पीअप बीड्रोल का फॉर्म डाला था कहीं खो गया है हमें अपनी एपियार भरा था लेकिन इस साल अपडेट ही नहीं हुआ हमें अपनी सारी क्लेम नाइट ड्यूटी बगेरा बगेरा अपलाई करना है समय नहीं मिल रहा हमारी प्रोसेस कब होगी इसके लिए छुटी लेके हेड क्वाटर तो नहीं जाना पड़ेगा यह सारी समस्या है जिसका जंजट का अंत तुरंत यह रेलवे करमचारी और प्रिंसरल यानि जो रेलवे से जुड़े हुए हैं जो बेनफीट उठाते हैं उनके लिए है खुसकबरी एक नया सिस्टम आया है A4MS जिसमें सारी चीजे आपको डीजटल इंडिया के तहत करके दिया जाएगा यानि आपको छुटी बरनी है कहीं नहीं जाना कोई पेपर नहीं चाहिए पहताएं, कंप्यूटर पेटें अपने नेट से या मॉबाइल से अब अपनी छुटी अप्लाई कर सकते हैं । आपको पास सर्वीस अप्लाई करना है कहीं नहीं जाना आपको हेटकुवार्टेर औफिस जाने प्रूरत नहीं है online apply कर सकते हैं mutual transfer लेना है बहुत बड़ी-बड़ी समस्या होती थी trace करने में कहीं office की delay में यह भी आपका online हो जाएगा PF से पैसे निकालने है या PF में आपकी status देखना है यह भी online देख सकते हैं APR आपका annual performance report भरा जाता है उसको कितनी time लगती थी प्रोसेस होती थी paperwork होता था कई बार किसी का update ही नहीं होता था रह जाता था घरों पर पढ़ा हुआ या कहीं office में पढ़ा हुआ जिसकी process करने में बहुत time लगती थी यह भी अब online होगा जिस इस पर सबको दिखेगा कि हमा सबको नहीं imply को और जिसने इसको आपके controlling officer है उनको दिखेगा imply is service जिसमें आपके सारी process कर सकते हैं तो क्या यह railway में पहले हो रहा था तो नहीं आपको मैं बता दू प्राइबेट कंपनियों में तो बहुत पहले से ही शुरू था हलाकि Delhi Metro Rail में आज से चार-पांच साल पहले से इस process इस तो पहले था ही साथ-साथ कुछ और चीजे online थी लेकिन यहां भी अभी complete नहीं हुआ है उसी तरह railway में भी अब शुरुआत हो रही है कि आपकी सारी चीजे process हो तो इसको हम कैसे जानेंगे क्या क्या है तो government की हम एक चूल जब भी बात करते हैं तो general हम आपके पास जो भी document होता है official document होता है तो देखिए official document में किसके द्वारा आया है ministry of railway की तरफ से आया है जिसमें आपको human resource management system सबसे पहले human resource का आप जानते है HR जो आपकी जो भी process का department होता है उसको HR department करते हैं और management system तो आप जानी रहे है management system होता है उसको manage करना जिसको digital ग्रूप से किया जा रहा है तो railway के 27 लाख family इसमें medical service भी आपका हो सकता है include हो लेकिन अभी जो जो detail आया है उसके बारे में हम बात करेंगे जिसमें improved service के बारे में बोला जा रहा है सारी condition को आपको online किया जाएगा जिसमें big update का सकते हैं तो big update में देखिए efficiency बढ़ाने का है लोगों को इस साथ में है form बरने के कहीं जाना ना पड़े railway system अच्छा हो इसका यही है और digitally implied society बने और knowledge of economy के साथ बड़े बड़े impact के साथ लोग काम करते रहें इसमें आज के date में आज का 24 तारीक है आज का सकते हैं 26, 11, 2020 तारीक है इस date में इसकी शुरुआत करने की परस्तावना पास हो गई है आगे देखि employee self service इसमें आपको एक password और आपकी एक login ID दे दी जाती है इसके द्वारा अपनी जितनी भी छुटियां है अपनी leave है सब आपके online generate कर सकते हैं ध्यान दीजिएगा छुटी है convince है बगेरा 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 इसमें सारी चीज़ आ जाती है अब कितना इसमें ESS बहुत बड़ा चीज़ है लेकिन इसमें कितना अभी active होगा उसके बाद सोचने की चीज़ है तो यहां से leave our claim तो at least आपका होगा ही साथ में उस leave claim को आप देख भी सकते हैं कि आपका present status कहां पे है आपके deputy के पास है डिप्टी होडी के पास है एससी के पास है आपके एई आपका एगियोम उनके पास है या जो भी आपके officer है उनके पास कहां रुका हुआ है यह सारी चीज़े भी देख सकते हैं उसमें दिखेगा भी approval होगा तो आपको notification mail के द्वारा भी आएगा सबसे बड़ी problem provident fund जो लोगों का कमाई लोग निकालना चाहते हैं उसके बारे में भी आप online कर सकत हैं आवेदन और देख भी सकते हैं status दोनों चीज़े हैं उसके बाद आपका है schedule mood settlement retirement के बाद भी कई लोग office की चकर लगाते रहते हैं कि मेरा payment कब मिलेगा कितने दिन में मिलेगा कितनी process होगी आपका headquarter और आपका home time में अबगर difference है तो वहाँ जाने आने का भी आपको time रहेगा कि हमारा process कहां है और कितनी दूर है है ने benefit आगे चलते हैं इसमें आगे कहा है आपका जो भी है basic information बगेरा भी दिया जाएगा जिसमें आपको बहुत सारी चीज़े को इन्होंने बात किया है APR की जैसा कि हमने बात किया था आपका annual performance appraisal report आपकी जो performance होती है एक साल की मुल्यांकन जो कहते हैं आपकी मुल्यांकन भी आपका direct दिखेगा इसके बारे में भी है जो imply है present में उनकी मुल्यांकन होती है retirement की नहीं होती है ध्यान दिजेगा उसके अलाबा आपकी बहुत ब पेपर से रिप्लेस करके electronics pass module हो जाएगा उससे आप कर सकते हैं office order module हो जाएगा जिसमें आपने जितने circular आते हैं आपके ये भी आपको online हो जाएगा उसके अलाबा जितने भी order है अपडेशन है सारा आजाएगा new employee की सारी condition आजाएगी आपका promotion हो रहा है कब होना है क्या status है ये भी online हो जाएगा आपकी transfer of imply यानि आपको mutual transfer हो या जो भी transfer है ये भी आजाएगा और retirement से related जितनी भी process है सब आपके पास online हो जाएगा यानि कह दे कि आपकी paperwork खतम होके आप किस पे आजाएगे online पे आजाएगे और online में ये ही benefit है ये आपने एक चीज माली एक leave create कर रखा है ये leave present status में किस के पास है वो भी जान सकते हैं sensor है not sensor है सारी चीजे आपको दिखते रहेगी जैसे ही आप login करेंगे तो है नहीं ये बड़ी चीज हो सकता है कि आज के जबाने में लोगों के पास time कम है उस time में ये बहुत उपयोगी होने वाला है जैसा कि हम अब भी तक आ भी कुछ पार्ट होता होगा लेकिन यहां पे तो पूरी platform को ही digital करने की बात किया जाया रहा है तो आपके लिए एक बहुत बड़ी बेनपीठ है तो कह दे जंजट का अंत तुरंत HRMS Human Resource Management System Railway Imply के लिए थैंक यू धन्यवाद